नमस्कार दोस्तों, Puspa's Kitchen में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं अंडा करी। अंडा करी बनाने के लिए हमें सामग्री लग रहा है 5 छोटा आलू 250 ग्राम है, 4 अंडा। अब मैं आलू को थोड़ा थोड़ा सा चीर दे रही हूँ, चाहे अच्छे से तो हो जाए, इसलिए थोड़ा थोड़ा चीर लूँगी चाकू के सहायता से। अब मैं इसको कुकर में डाल रही हूँ। पाँच आलू, 4 अंडा, अंडे का सब डाल रही हूँ कुकर में। अब मैं इसमें पानी डालूंगी, ये डूबने तक पानी दूंगी। 500 ग्राम पानी देने से हो जाएगा। अब धीमी गैस में इसको एक सीटी लगाऊंगी। अब मेरा आलू हो गया है, डीम भी पक गया है। अब मैं आलू को 4 टुकड़ा में कट कर दूंगी। छोटा आलू है उसीलिए 4 टुकड़ा में काट रही हूँ। ऐसे करके इसको काट दूंगी। अब मैं अंडा को भी 2 टुकड़ा में काट दूंगी ऐसे। इसमें सामग्री लग रहा है 1 चम्मच जीरा, छोटा आधी चम्मच गरम मसाला, नमक स्वाद अनुसार, हल्दी पाउडर आधा चम्मच, लाल मिर्च पाउडर आधा चम्मच, धनिया पाउडर 1 चम्मच, टमाटर एक चॉपिंग किया हुआ, एक बड़ा प्याज चॉपिंग किया हुआ, 1 चम्मच Dhaniya Patta चॉपिंग किया हुआ, 4 हरी मिर्च, 10-12 लहसुन की कलियाँ, एक छोटा प्याज बड़ा बड़ा टुकड़ा में काटा हुआ और 1 इंच अदरक का टुकड़ा, 4 चम्मच तेल। अब मैं प्याज, लहसुन, अदरक और लहसुन और Hari Mirch एक साथ पेस्ट कर दूंगी इसका। थोड़ा पानी डाल के इसको अच्छे फाइन पेस्ट बना लूँगी। अब कढ़ाई में 2 चम्मच मैं तेल डाली हूँ। अब इसमें ज़रा सी हल्दी, ज़रा सा नमक फ्राई पैन में डाल दूँगी। डाल के मैं अंडे को दे के अब इसको अंडे को फ्राई करूँगी मैं। थोड़ा देरी फ्राई करने से ही हो जाएगा। इससे अंडे का बहुत अच्छा टेस्ट आता है। काट देने से मसाला, तेल मसाला उसके अंदर भी जाता है। मेरा अंडा एक तरफ से पक गया है। अब मैं इसको उलट दूंगी, फिर दूसरे साइड भी ऐसे ही पका लूँगी। गैस का फ्लेम मैं मीडियम रख रही हूँ। अब मेरा अंडा पक गया है। अब मैं अंडे को फ्राई से निकाल दूंगी। अब मैं यही कढ़ाई में आलू को फ्राई कर लूँगी। अब मैं इसमें नमक और ज़रा सी नमक, ज़रा सी हल्दी डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अच्छे से इसको मिक्स कर लूँगी। लाल होने तक इसको मैं अच्छे से फ्राई कर लूँगी। अब मैं इसके ढक्कन डाल के 2 मिनट तक पकाऊंगी, आलू लाल होने तक। फिर से मैं इसको ढक्कन उठा के फिर से एक बार चला दे रही हूँ। अब मेरा आलू भी पक गया है। ये आलू को मैं निकाल दूंगी इससे, कढ़ाई से।
अब मैं कढ़ाई में फिर से 2 चम्मच तेल डालूंगी। तेल डालने के बाद तेल गरम हो गया है मेरा। अब मैं एक प्याज जो चॉपिंग करके रखी थी उसको डाल दूंगी। इसको फिर से मिक्स कर लूँगी। इसको लाल होने तक फ्राई करना है। मैं ढक के इसको थोड़ी देर पकाऊंगी। फिर से मिक्स कर रही हूँ। मेरा प्याज लाल हो गया है। अब मैं इसमें अदरक, लहसुन और प्याज और हरी मिर्च का पेस्ट डाल दूंगी। डाल के फिर से मसाला भूनने तक मैं इसे पकाऊंगी। अच्छे से चलाते रहूँगी। अब मैं इसमें टमाटर को ऐड कर दूंगी। फिर से मैं मिक्स कर दूंगी इसको। अब मैं इसमें नमक डाल दूंगी, क्योंकि टमाटर जल्दी गल जाता है नमक डालने से। फिर से मैं इसको मिक्स कर दूंगी अच्छे से। फिर से मैं इसको ढक के थोड़ा देर पका लूँगी। मैं थोड़ा देर हो गया है। अब मैं फिर से इसको चला दूंगी। अब मैं इसमें खड़ा मसाला ऐड करूंगी। हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर देके मैं थोड़ा सा पानी डालूंगी। खड़ा मसाला अच्छे से पक जाएगा। देके अब इसको फिर से मिक्स करके मैं ढक के थोड़ा देर मसाला पकने तक इसको पकाऊंगी। फिर से मसाला एक बार चला दूंगी। अब मसाला मेरा पक गया है। अब मैं इसमें आलू को डाल दूंगी। डाल के थोड़ा देरी इसको फिर से पकाऊंगी।
इसको भी 2 मिनट पकाने से ढक के हो जाएगा। मेरा 2 मिनट हो गया, फिर से मैं इसको चला दूंगी। अब मैं इसमें 1 कटोरी पानी दे रही हूँ। ये 200 ml पानी है। देके अच्छे से इसको मिक्स कर लूँगी। करने के बाद इसको मैं और थोड़ा पानी दे रही हूँ, क्योंकि 200 ग्राम पानी से नहीं हुआ है। और 100 पानी 300 ग्राम पानी दे रही हूँ इसमें। अब मैं इसको थोड़ा देर पकाऊंगी। मेरा आलू भी ठीक से पक गया है। अब मैं इसको थोड़ा देर के लिए फिर से ढक दूंगी। ढक के अब फिर से इसको मिक्स कर लूँगी। करने के बाद अब मैं इसमें गरम मसाला पाउडर और धनिया पत्ती इसमें डाल दूँगी। डाल के इसको फिर से अच्छे से मिक्स कर लूँगी। मिक्स करने के बाद अब मैं इसमें अंडा को डाल दूँगी एक एक करके।
200 টাকা
हाँ, अब मैं अंडा को पूरा डाल दी हूँ। अब मैं इसमें करी में इसमें अंडा को ज़रा से ढक दे रही पानी दे रही हूँ। अब मैं ढक के इसको फिर से 2 मिनट तक पकाऊंगी। मेरा 2 मिनट हो गया है। मेरा अंडा करी पूरा तैयार हो गया है। अब मैं इसको निकाल लूँगी। देखिए दोस्तों कितना अच्छा पका है। आप लोग भी पकाइए, खाइए।
के अनुभव कमेंट सेक्शन में शेयर कीजिए और अगर वीडियो पसंद आए तो please like, share and subscribe कर दीजिए। मेरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।